राम किसान भायो मैंने तिन फिर से हाजिर हूँ आपके अपने चैनल Fertilizer Expert में किसान भायो आज जो हम एक कीटना सक के बारे में बात करेंगे यह Syngenta कंपनी का आता है Polytrane Insecticide के नाम से किसान भायो यह पुराने जमाने का पुराना कीटना सक है लेकिन नए जमाने में भी इसने कमाल मचा रखा है बहुती सस्ता है इससे सस्ता तो मैं समझता हूँ कोई कीटना सक हो ही नहीं सकता और किसान भे इतना सस्ता होने के साथ साथ यह कम से कम साथ से लेके आठ तरह के कीटो पर अपना कंट्रोल बना करके रखता है और साथ से लेके आठ कीटो को ये बड़े आसानी की साथ किसान भाईयो मार डालता है तो क्या कुछ कैसे रहने वाला है सब कुछ complete जानकारी मैं इस वीडियो में आपको देने वाला हूँ किस तरीके का ये कीटना सका है कौन कौन से एक्सन आपको इसके अंदर देखने को मिल जाएंगे डोज क्या रहेगी कीमत क्या रहेगी किस किस की साथ हम इसे मिला सकते हैं flowering stage में इसका spray कर पाएंगे या फिर नहीं कर पाएंगे rain fast activity इसकी कैसी है डोज क्या है कीवत क्या है संपूर जानकारी मैं आपको देने वाला हूँ तो चलिए शुरू करते हैं किसान में बात करते हैं सिंजेंटा कंपनी के पॉलिटरिंड इंसेक्टी साइट के बारे में इसके अंदर कौन-कौन से टेक्निकल देखने को आपको इसमें मिल जाता है अब बात करते हैं किस तरीके से यह हमारी Moh पर कंपनी करता है और किया इसका काम करने का तरीका के देखने संवे मानने की छमता रखता है कि जितने भी कीट compromise पेसक्री के ने करते हैं .. जो भी कीट इसका इस्प्रे किया हुए फल को खाएंगे या उसके पत्ते को चूसेंगे उन्हें ये कंट्रोल कर लेता है उन्हें ये मार देता है systemic insecticide भी ये किसान भईयो साथ है यानकि system के इंदर पहुँच करके ये कीटो को मार देता है उन्हें के nervous system को इस तरीके से ब्लोक कर देता है कि ना ही तो वो खाने पीने योग्य रहते हैं और ना ही किसान भईयोवे चलने फिनने योग्य रहते हैं और कीटो की मृत्ति होनी सु देखने को नहीं मिलेगा यदि बात की जाए तो तोरी हो लोकी हो भिंडी हो गन्ना हो धान हो या फिर हमारी गेहूंगो हर तरह की फसल पर आप इसका उप्योग कर सकते हैं बैस्ट रियल्ट की आपको निकाल करके दे सकता है बात करते हैं कौन-कौन से क्यूटो पर इसके ब पिंक वोल वर्म पर भी किसान भी जो इसके अच्छे रियल्ट मिल जाएंगे यानि कि जो हमारे रस चूसक कीट होते हैं उन्हें भी ये मारता है और जितने ये पत्ते खाने वाले कीट होते हैं हमारे जो हमारे पत्तों को खाते हैं उन पर भी इसके अच्छे रियल्ट आपको निकाल करके ये दे सकता है, गन्य की फसल के ओपर जो इस समय पर टोब बोरर का डैक चल रहा है, यदि इसकी मात्रा डबल करके डाली जाए, या डबल करके इसके एस्प्रे के जाए, तो ये गन्य की फसल के अंदर टोब बोरर को भी कंट्रोल करने में बहुत ज़्या ग्रट करूं एक लेटर पानी के अंदर आपको 2 अमेल необходимо कमपई के पुलितर नहीं को डाला होगा या फिर प्रोफनोफ। प्लस साइफर मैतरिंग को डालना होगा और तब इसका एस्प्रे करेंगे अच्छे रेटिया आपको निकाल करके दे सकता तो एक लीटर पानी के इंदे दो एमेल की मातर आपको चाहिए यहनकि 15 लीटर वाला पंप है तो 30 एमेल और 200 लीटर पानी के आपको आवस्थता पढ जाता है आपके यहाँ पर क्या कीमत है नीचे कमेंट सेक्शन में आप जरूर बताएं बात कर लेते हैं इसके कॉंबिनेशन की किसका कॉंबिनेशन हम किसकी साथ कर सकते हैं तो NPK की साथ भी आप इसे मिला सकते हैं किसी कीट नासक की साथ भी आप इसे मिला सकते हैं कोई भ मिलाकर के इसका इस्प्रे कर सकते हैं कि हमारी फूल आ रहे हैं फूल आने वाली इस्तिती हैं तो फूल जाड़ेगा या नहीं तो बिल्कुल आप फूल आने वाली अवस्ता में भी इसका उप्योग करेंगे तो अच्छे रेल्ट इसके देखने को मिल जाते हैं नुकसान आपको यह निकाल करके नहीं देता है अब बात कर लेते हैं इसकी रेंफास्ट एक्टिविटी की मालेचे इसका इस्प्रे आप करते हैं चिपको का इस्तिमाल आपने किया है या फिर सैंपो का इस्तिमाल आपने किया है और तीन से लेके चार घंटे के बाद बरसात होती है तो असी से लेके पिचासी परसेंट तक यह आपको अच्छे रेल्ट निकाल करके दे सकता है बात कर लेते तो इस तरीके से ये कर रहे करता है और बहुती सांदर लेल्टिस के आपको देखने को मिल जाएंगे काफी सस्ता होने के साथ साथ बहुत सारे कीटो को मारता है और आपकी जेब पर ज्यादा असर भी किसान भाईयो नहीं बढ़ता है उम्मीद है ये वीडियो मेरे किसान भाईयो को काफी ज़्यादे पसंद आई होगी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को आप सेयर भी कर सकते है